Welcome back to my channel weekend Tadka by Isha Bakshi. आज Weekend Tadka में मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ भिंडी की एक ऐसी रेसिपी जो आप सबने कभी नहीं बनाई होगी। डेली यूज़ में सभी भिंडी बनाते हैं पर लेकिन हर किसी का बनाने का तरीका अलग होता है। तो आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ दही वाले मसाले भिंडी की एक बहुत ही स्पेशल और इजी और बहुत ही डिलीशियस लगने वाली ये रेसिपी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें मैंने डाल दिया इसमें मस्टर्ड ऑयल और मस्टर्ड ऑयल जैसे ही टू स्पून डाला है गर्म हो जाएगा, उसमें हम डाल देंगे भिंडी। तो भिंडी को मैंने अच्छे से धोकर कट करके रेडी करके रखा था और भिंडी को हम इसी ऑयल में अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। जब तक भिंडी गोल्डन ब्राउन कलर की होनी स्टार्ट नहीं हो जाएगी ना, तब तक हम इसको रोस्ट करते रहेंगे। गैस का फ्लेम स्टार्टिंग में हम मीडियम ही रखेंगे और फाइव मिनट्स के बाद हम इसका गैस का फ्लेम भी लो कर देंगे। टेन मिनट्स में जो भिंडी है वो परफेक्टली रोस्ट रोस्ट होनी स्टार्ट हो जाएगी और उसके बाद हम इस भिंडी को सेपरेट एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये बहुत ही इजी और बहुत ही अच्छी सबको की फेवरेट रेसिपी है। आप एक बार ज़रूर बनाइएगा, आपके भी फैमिली मेम्बर्स को बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। तो भिंडी हमारी परफेक्टली रोस्ट हो चुकी है। तो अब हम इसमें आ, सारी भिंडी को एक सेपरेट प्लेट में निकाल लेंगे और उसी सेम कढ़ाई में वन स्पून ऑयल डालेंगे और वन स्पून बटर डालेंगे। जब भी आप दही वाली भिंडी बनाएँ तो याद रखिएगा कि उसमें वन स्पून बटर डालना बहुत ज़रूरी है। तो दो प्याज को मैंने बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लिया था। दो प्याज को मैंने अब ऑयल और बटर में मिक्स कर लिया है अच्छे से और अच्छे से हम प्याज को रोस्ट कर लेंगे। जब तक प्याज हमारे गोल्डन ब्राउन कलर के नहीं हो जाते तब तक हम इनको हिलाते रहेंगे और जैसे ये पिंक कलर के होने स्टार्ट होंगे ना हल्के से, तो उसमें हम डाल देंगे वन स्पून नमक, वन स्पून पिसा हुआ धनिया और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे वन मिनट के लिए, ताकि जो पिसा हुआ धनिया है वो भी परफेक्टली गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाए। तो हाफ स्पून मैंने इसमें डाला है अमचूर पाउडर, हाफ स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ स्पून हल्दी। ये तीनों चीज़ें डालने के बाद प्याज के साथ ही हम इसको भी रोस्ट कर लेंगे। टमाटर को मैंने एक बड़ा टमाटर लिया है जिसे मैंने बारीक बारीक कट करके रेडी करके रखा है। जब प्याज और मसाले परफेक्टली रोस्ट हो जाएंगे उस टाइम पर हम डाल देंगे बिल्कुल बारीक कटा हुआ एक टमाटर और टमाटर को अच्छे से हम इसको हिला लेंगे गैस मसालों के साथ। जब तक टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते, हल्की हल्की थोड़ी थोड़ी देर में हम इसको हिलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं कि टमाटर भी परफेक्टली सॉफ्ट हो चुके हैं और मसाले ने ऑयल छोड़ना भी स्टार्ट कर दिया है। तो सिर्फ वन मिनट और और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे जो रोस्ट करी थी ना हमने भिंडी, वो रोस्ट की हुई हम भिंडी डाल देंगे इसमें और अच्छे से इसको मसाले के साथ मिक्सअप कर देंगे। आप सोच रहे होंगे कभी आपने टमाटर वाली भिंडी तो बनाई नहीं है, तो इस बार ज़रूर ट्राई करना। ये एक बहुत ही स्पेशल रेसिपी है, मैं अपने घर में ज़रूर बनाती हूँ और मेरे फैमिली मेम्बर्स को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आती है। तो अब मैंने कढ़ाई को कवर कर दिया है। थ्री टू फोर मिनट्स के बाद हम हल्के हल्के थोड़ी थोड़ी देर में इसको हिलाते रहेंगे और आप देख सकते हैं कि ये जो मसाला है अच्छे से रेडी हो चुका है, भिंडी में कवर हो चुका है। तो फिर भी हम फाइव टू टेन मिनट्स अच्छे से इसको मिक्सअप करते रहेंगे जब तक कि आपको लगे ना कि ये जो मसाला है जो भिंडी के साथ जो लगा है वो परफेक्टली रेडी ना हो जाए। तो थ्री टू फोर मिनट्स के बाद हम हल्के हल्के थोड़ी थोड़ी देर में हिलाते रहेंगे ताकि सब्जी हमारी साथ ना लगे। तो इस टाइम पर जो भिंडी है वो परफेक्टली रेडी हो चुकी है मसाले के साथ और बहुत ही अच्छी फ्रेगनेंस भी आनी स्टार्ट हो चुकी है। तो इस टाइम पर हम क्या करेंगे, हम ना दही ले लेंगे, एक कटोरी दही लेंगे जिसको मैंने अच्छे से फेंट लिया है। गैस को मैंने बंद कर दिया था। गैस बंद करने के बाद ही हमने दही डाला है। जब दही अच्छे से सब्जी के साथ मिक्सअप हो जाएगा फिर उसके बाद हमने गैस को ओपन कर दिया है और अच्छे से इसको हिलाते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं थोड़ी देर के लिए मैंने फिर भी दही डालने के बाद हमने गैस का फ्लेम लो कर दिया था और कवर करके इसको रख दिया था। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छा कलर भी आ चुका है। तो टू टू थ्री मिनट्स के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। हमारी दही वाली मसालेदार भिंडी बनकर रेडी है। आप इसको चाहें तो लंच बॉक्स में भी सर्व कर सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं और गरम-गरम चपाती के साथ आप इसे घर पर बैठकर भी खा सकते हैं। कैसी लगी ये रेसिपी? वीडियो आप सबको अच्छी लगी तो please like, share and subscribe my channel friends. Thank you for watching my video.